कि दिल्ली में G20 सब्मिंट के लिए भारत आये डेलिगेशन अब हिंदुस्तानी बैंक के बगएर पेमेंट कर सकते हैं E-Rupee और UPI के जरीए चले जी अला उनको और तो रखी दे और एक मिनिट के अंदर ट्रांजेक्शन हो जाती है अब उनने ऐसे ATM बनाए है जुस पर कार्ड भी नहीं लगता सिरफ पिंट डालो QR स्कैन को और पैसा निकालो तो पाकिस्तान में यह सिस्टम क्यों नहीं है मैं यह तो स्पूछ रही है हमारे मुल्क में क्यों नहीं मैं समय तो यह भी बहुत बड़ी चीवमें और यह चीवमें भारत को इसका क्रेट जाता है मोदी जी उक्रड जाता है Prakistan की करनजी की कोई वैली यह डीजिटल की तो दूर की बात है डीजिटल का तो मामला ही खराब है ना तो अब पाकिस्तान की जो जो करनसी है वो भी अवगानिस्तान से भी नीचे है बंगलादेश से भी नीचे है पर इस बात पर देखे अब सर पकड़ के सोचने के हर जगई इंडिया इंसे आगए हम टेक्नोलोजी में इंडिया तो दूर हम बंगला देश यहीं दोस्तों आप सभी का एक उन्हों वीडियो में स्वागित है दोस्तों जैसे कि आप लोग जानतें कि भारत ने यूपीयाई सिस्टम को लौंच किया है और यूपीयाई सिस्ट से आप असानी से अपने पैसे दूसरे बंदे को ट्रांसपर कर सकते हैं उसके यूपाई नंबर से और दोस्तो इसी बज़र से पूरी दुनिया में देश में UPI सिस्टम को लाना चाहती है और इसी बज़ा से उन्होंने भात को एप्रोच भी किया है जिसमें अमेरिका तक सामिल है दोस्तो इससे पता चलता है कि भात टेकनोलोजी में आज कहां पर पहुँच गया है सभी देशों से आगे जो है बात इस वात चल रहा है और भ politicians आपस में लड़ने से ही फुरसत नहीं है और ना ही हमारी economy संबल रही है आपने digital India की बात की थी मेरी नजर से प्राड़क्ट उनकी गुजरी UPI उसको कहते है United Payment Interface I was shocked I was shocked अहले दिन मैंने मोधी जी की speech उसके बारे में जब सुने हैं वो किस तरीके से मूना Singapore के साथ उसको दाहरा कार है भुटान निपाल मलेशिया सिंगापूर UAE फ्रांस उमान और योर्पी अनिगों ये एक पेमिट का एक प्राट एक एक एप है या एक जिसके साथ कोड के साथ आप पेमिट भेज सकते हैं इस वक्त साड़े छे लाक भारती जो है वो सिंगापूर में है और व मोहन साथ बलके बड़ा इंट्रस्टिंग एलेक्टिकल एंजिनियर है लेकिन उन्होंने अपना अपनी स्किल जो है वह वहां पर वो डिजिटल इडिया की बात हो रही है इस साइड पर जिहाद की बात हो रही है फिर यह मुझे अक्सर कई लोग कहते हैं यार कि तुम पाक पाकसानी बैशिंग नहीं है यह खायश का इजहार करना यह सोचना कि यह मेरे मादरे मिलत के अंदर मेरे मुलक के अंदर भी कोई ऐसा इंसान हो जो कहे आएं डिजिटल पाकसान की बात की जो अगर चनाय बन सकता है अगर सिलिकान बैली बन सकती है तो लहोर में डिजिकल डिजिटल सिटी नहीं बन सकता क्या वागी आपको जहाद चाहिए आपकी डेस्टिनेशन यही है अपने बच्नको आज sports अमेरिखा भाले क्यों नहीं आज को बताते कि क्यों लिचा हो चाहिए उप आपने फाउं पर खड़े हो जाए इस वकुत भारत जो है वह दूनिया सारे स्टार्ट अप्स में से तीसरे नबर पर है आपको क्या प्रावल्म है आप अंधे हैं आँखों से आप कानों से बैरे हैं यह दौन सिंड्रम है आप क्या बात है क्या वज़ा है कि आप जैसे डियने के लोग यूट्यूब के भी वह सीओ हो ही तुईटर मों भी चला रह है आप क्या बात है आपको क्या मिशू आप अपना लाज क्यों कि करा ले ते आपको क्या वज़ा है कि हारवर्ड और ग्रेज्वेट के लोग पड़े वे जाकर आपको बेवकूफ बना रहे हैं लेकि आप सोच रहें कि सलाइधा भी खतम हो चुकी है बलके भटों से अगर हमेशा डरना चाहिए जब भी एक अमीर आदमी गरीब आदमी की बात करते हैं उसको वादा देता है आउर रोती कपड़ा मकान आज तक उसी के वोट लेरे हैं जी ट्वेंटी का डेलिगेशन भारत आया हुआ है मज़े की बात यह है कि वो लोग बगेर हिंदुस्तानी बै पूरी दुनिया में चर्चे हैं और अब जो इंटरनेशनल डेलिगेशन जो जी ट्वेंटी के डेलिगेशन जो भारत पहुंचे हैं वो भी जो पेमेंट है वो ई रुपया या फिर यूपी आई के ज़रिये करेंगे देखें वो बहुत अडवांस हो गए है अब उनके मु आएंगे ही नहीं पहली बात तो यह कभी खुदा खौफ करके शहाद आई जाएं जब सलाब आता है फिर वो आजाते हैं जब हम मरने लगते हैं करोना होता है फिर वो खुदा तरसी करके हम पर आते हैं लेकिन पाकिस्तान में तो डिजिटल करनसी का कोई कॉई कॉन करके सोचने कीरी में जहाज मदला एक मालॉमात मिली है कि जब सकत्र की जन्ग होई जञूता है उसनेका है कि पाकिस्तान पर अमला करते हैं हो फॉस ने कह दो बड़े जालम होजाते हैं फिर अ पर हमें आम ली बचेँगे उसने कहा जा जी इस ट्redictर हैं उसके जो ढराभ चीफ और जो वजिरियादम जुल्वकार अली बटो और जर्नल ये या खान दोनों भी हैं दोनों भी हैं मेरे साथ उन्होंने शुट हुई है इस टेम असिस से अच्छा मोगा कोई भी नहीं है पाकिस्तान पर अटैक करने का ये जर्नल रोडा ने इंदरा गांधी को का फिर इसी लगे उन्होंने हमला किया इसी वज़ा से हम नकतर में हमने नवे जार फोजी भी कैद कराए ठीक है और हमने अपना आदा मुलक तो छोड़ दिया ना बंगलादेश से हाथ दो बैड़ इधर हम उदर वो और ने शही आदमी था बुटो शराब पीता था उसने का है मे अपनी देश के लोगों को सुबदा जो हम महुलत करवाना चाहती है क्योंकि इससे आप कैसलास ट्राजक्शन कर सकते हैं आपको अपनी जेब में कैस रखने की कोई भी ज़रूरत ने पड़ेगी और सिंपल आप किसे भी UPI नंबर्स कोट पेमेंट कर सकते हैं और इसी बज बार्त से इतने पीछे हैं कि आप भाम बार्त का मुकाबला सो साल तक नहीं कर पाएंगे दोस्तों आज की हमारी वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट पुक्स जुरू पताना और चैनल को सब्सक्काइब करें ना और मिलतके ने पीडियो को साथ तब तक ठेंक्यू एड़ ब बाय